नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका अपने यूटयूब चैनल पर। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वह उपसर्ग है, ठीक है। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर आप समास का वीडियो डालने वाले थे, ये उपसर्ग बीच में एकदम कहाँ से आ गया। तो दोस्तों देखिए, समास को पढ़ने से पहले उपसर्ग और कारक दोनों ही समझने पड़ेंगे हमें। क्यों समझने पड़ेंगे? क्योंकि उपसर्ग की वजह से कर्मधारय समास क्लियर नहीं हो पाएगा और कारक नहीं पढ़ेंगे तब तक हमारा तत्पुरुष समास क्लियर नहीं होगा, ठीक है। और हम आपको वो पढ़ाने की कोशिश करते हैं जिससे कि परीक्षा की दृष्टि से भी इंपॉर्टेंट हो और आपको आसानी से समझ में आ सके, ठीक है, एक रुचि बन सके आपकी, यानी कि हिंदी की तरफ को, ठीक है। कई बच्चे ऐसे हैं कि जो C B S E board से हैं जिनका हिंदी से कोई वास्ता नहीं रहा, ठीक है। कुछ लोग हिंदी मीडियम वाले हैं उनको तो आसानी होती है, ठीक है, लेकिन साइंस वालों को फिर भी दिक्कत होती है। तो हम एक सिंपल तरीके से दोस्तों आपको हिंदी पढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि आपको किसी तरह की दिक्कत ना हो परीक्षा में। किस तरह के क्वेश्चन आए उनको आप आसानी से बना के ले जाएं। तो जो भी सरल रास्ता होता है हम उसको पकड़ने की कोशिश करते हैं, वही आपको बताते हैं, ठीक है। तो छोटा सा टॉपिक है उपसर्ग, बहुत आसानी से क्लियर हो जाएगा, दस मिनट भी नहीं लगेंगे इसको, फटाफट से इसको क्लियर कर देते। कुछ बेसिक बातें जो आपको याद रखनी है। कुछ बच्चे ऐसे हैं हमारे जिन्होंने उपसर्ग भी पढ़ा होगा और प्रत्यय भी पढ़ा होगा। एक इसका अलग होता है प्रत्यय, ठीक है। उपसर्ग और प्रत्यय एक साथ आपने सुने होंगे, ठीक है। इसे प्रीफिक्स और सफिक्स भी हम कहते हैं। तो जिन लोगों ने पढ़ा है वो भी देख लें, क्योंकि कुछ बातें हम इसमें ऐसी बताने वाले हैं कि जो शायद आपको पता ना हो, ठीक है। तो आज हम उपसर्ग की ही बात करेंगे, प्रत्यय नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि प्रत्यय को और उपसर्ग को हम किसी सेपरेट वीडियो में पढ़ेंगे और डिटेल्ड में पढ़ेंगे। लेकिन अभी हम मोटी मोटी बातें देख ले रहे हैं कि आगे हमें इसकी किस तरह से ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए दोस्तों देखिए, इनको आपको किसी को कुछ याद रखने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ हमने ये लिखा है ताकि आपको एक बेसिक बता सकें। हिंदी में उपसर्गों की संख्या कितनी होती है, संस्कृत में कितनी होती है, उर्दू में कितनी होती है, अंग्रेजी में कितनी होती है। चाहें तो आप पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लें इसको, ठीक है। ये हमारे पास काम की चीज़ है, ठीक है। ये हमारे पास मूल उपसर्ग है परी तक, ठीक है। यहाँ हमने अब देखिए ये अलग अलग उपसर्ग हैं, ये हमने मिक्स उपसर्ग लिखे हैं। इसमें आपको हिंदी के भी हैं, उर्दू के भी हैं, अंग्रेजी के भी हैं और संस्कृत के भी मिक्स हैं, यानी कि ये मूल उपसर्ग हैं जो कि हमें बहुत ज़्यादा काम देंगे अब किसी भी क्वेश्चन को करने के लिए। तो ठीक है, अब देखिए आ, अब, अप, अप, अपि, आय, अधि, अनु, सम, सु, नी, बी, निर, निस, नित, दुर, दुस, पिरा, परा, परती और परी, बस ये मूल उपसर्ग हैं। नीचे वाली लाइन यहाँ देखिए आप, इस वाली लाइन में हमने इंग्लिश के लिखे हुए हैं और इस वाले में उर्दू और फारसी जो मिक्स होते हैं उनको लिखा हुआ है, ठीक है। अब ये देखिए क्या काम होता है, अब इसको समझ लेते हैं जल्दी से। उपसर्ग का जो काम होता है दोस्तों, शब्द के शुरू में आने का होता है, शब्द के शुरू में आता है, और जो शब्द के लास्ट में आता है वो प्रत्यय होता है। उसकी बात नहीं कर रहे हैं अभी, सिर्फ उसकी बात कर रहे हैं जो शब्द के शुरू में आता है। तो जो शब्द के शुरू में जो शब्द आता है उसे हम क्या कहते हैं, उपसर्ग कहते हैं, ठीक है। अब उपसर्ग ये करता क्या है, एक तो ये शब्द का भाव बदल देता है, यानी कि शब्द का अर्थ बिल्कुल ही अपोजिट कर देता है, ठीक है। दूसरी बात, ये उस शब्द में आता है जिस शब्द का कोई वास्तविक अर्थ निकलता हो, यानी कि किसी ऐसे शब्द, ऐसे नहीं कि किसी भी शब्द के शुरू में आ जाता है, ये ऐसे शब्द में आता है जो अपने आप में कोई मतलब रखता हो कोई शब्द, ठीक है। जैसे यहाँ थोड़ा सा हम समझा देते हैं, जैसे भाव है तो आपको पता होगा भाव कैसे कहते हैं, ठीक है। मान है, मान का भी आपको क्लियर होगा मान कैसे कहते हैं। हार, जिलाधिकारी, एक, सफ़र, ठीक है, इन सब के कोई ना कोई मतलब होते हैं शब्दों के, ठीक है। अब देखिए हम इसमें उपसर्ग जोड़ते हैं, उपसर्ग जोड़ते हैं भाव में, ठीक है। तो उपसर्ग जोड़ देते हैं आ, आ उपसर्ग है हमारे पास, ठीक है। तो अब इसका अर्थ बिल्कुल चेंज हो गया, क्या हो गया, अभाव, ठीक है। अभाव का मतलब होता है किसी चीज़ की कमी, ठीक है। मान, ठीक है, मान में हम जोड़ देते हैं अप, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, अपमान। देखिए अप हमने इसमें एक उपसर्ग लिखा हुआ है, यहाँ पे आप देख रहे होंगे, ठीक है। अपमान, ठीक है। अब तक देखिए मान का मतलब था इज्जत और अपमान का मतलब हो गया बेइज्जती, यानी कि वाक्य का बिल्कुल अर्थ अलग हो गया। देखिए हार, हार का मतलब दो तरह से हो सकता है। हार का मतलब आप गले का हार भी समझ सकते हैं और हार का मतलब पराजय से भी समझ सकते हैं, ठीक है। अब हम इसमें उपसर्ग जोड़ते हैं, ठीक है, तो आ उपसर्ग जोड़ दिया, तो आ उपसर्ग जोड़ने से क्या हो गया, ये आहार, ठीक है। चलिए इसको हटाते हैं, कुछ और जोड़ते हैं, प्रति जोड़ देते हैं, ठीक है। तो अब ये क्या हो गया, प्रतिहार, ठीक है। जैसे जिला अधिकारी है, ठीक है। अब जिला अधिकारी में हम इंग्लिश का जोड़ेंगे, ठीक है। इंग्लिश का क्यों जोड़ेंगे, क्योंकि ये शब्द भी इंग्लिश का ही है, ठीक है। देखिए जिलाधिकारी का मतलब आपको पता है मजिस्ट्रेट होता है, यानी कि डीएम को हम जिलाधिकारी कहते हैं, ठीक है। अब इसमें हम जोड़ देते हैं कोई भी उपसर्ग, इंग्लिश का उपसर्ग सब, ठीक है। तो ये क्या हो गया, सब जिलाधिकारी, यानी कि अभी तक ये डीएम था और अब क्या हो गया, ये एकदम से एसडीएम हो गया, ठीक है। उप जिलाधिकारी एसडीएम को ही तो कहते हैं, ठीक है। एक उर्दू का उपसर्ग है ना, तो अब इसमें हम जोड़ते हैं, एक में जोड़ देते हैं दोस्तों, हम हर जोड़ देते हैं, ठीक है। उर्दू का कोई एक उपसर्ग ले लिया हमने, हर, ठीक है। तो ये हो गया हर एक। तो अब तक जो एक का मतलब था वो एक व्यक्ति से था, है ना। अब कम, अब, अब जो हर एक का मतलब हो गया हर एक से हो गया, ठीक है। सफ़र, तो सफ़र में एक जोड़ दीजिए, हम सफ़र, ठीक है। इतना आशा करते हैं आपको क्लियर हुआ होगा कि किस तरह से ये अर्थ चेंज कर रहा है बात शब्द का, ठीक है। अब देखिए दोस्तों किस तरह का क्वेश्चन आएगा, सीधा आपको क्वेश्चन दे दिया जाएगा दुशासन में उपसर्ग छांटी और कह देगा दुस दु, इस तरह के आपको विकल्प देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। अब आपको अगर ये याद है और पता है कि कौन-कौन से उपसर्ग होते हैं तो आप आसानी से इसको छांट के ले जाएंगे। यदि आपको नहीं पता है तो आप सीधा इसको टिक करेंगे, ठीक है। इसको टिक करेंगे तो तुरंत गलत हो जाएगा, फिर ये उपसर्ग ना रह जाएगा, क्या हो जाएगी, संधि हो जाएगी, ठीक है। कौन सी संधि, विसर्ग संधि। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये वाला दोष आएगा, ठीक है, जो कि हमने अब ये हमने तीनों कहीं लिखवाए हैं, आप देखें उस लिस्ट को चेक करें तो ये तीनों हमने कहीं नहीं लिखवाए हैं इसमें, ठीक है। हमने लिखवाया है दोष, ठीक है। सारे उपसर्गों में मात्रा छोटी आती है, आप देख रहे होंगे किसी में भी बड़ी मात्रा नहीं है, इस बात को आप नोट करके रखें। सारे उपसर्ग छोटी मात्रा से ही शुरू होंगे, ठीक है।
क्लियर। अगला क्वेश्चन किस तरह से आएगा, अत्याधिक में मूल शब्द छांटिए, ठीक है। दोनों तरह से आ सकता है, जैसा कि मैंने बताया था कि मूल शब्द छांटने के लिए भी कहेगा और उपसर्ग छांटने के लिए भी कहेगा आपसे, ठीक है। तो अत्याधिक में आपको मूल शब्द छांटना है, तो आप कैसे छांटेंगे, यदि आपको उपसर्ग याद हैं तो आप छांट देंगे अति प्लस अधिक, ठीक है। अब अधिक मूल शब्द मिल गया हमें, क्योंकि अब इसमें से कोई उपसर्ग है ही नहीं, तो अधिक एक मूल शब्द हो गया, ठीक है। इस तरह से छांट देंगे। एक क्वेश्चन आया था दोस्तों एक परीक्षा में, ठीक है, यूपी की किसी परीक्षा में आया वो क्वेश्चन है, वो मैं आपको बताता हूँ। शब्द था दोस्तों अप्रत्याशित। बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। 90% लोगों से ये क्वेश्चन गलत हुआ था उस टाइम पे। अब इसमें ये पूछा गया है कि इसमें आपको मूल शब्द छांटना है। देखिए एक शब्द में एक से ज़्यादा भी उपसर्ग हो सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं कि सिर्फ एक ही उपसर्ग हो, जैसे कि इस वाले क्वेश्चन में आपको देखने को मिल रहा होगा, ठीक है। अब बच्चों ने क्या किया था, ए को अलग निकाला था, प्लस प्रति को अलग निकाला था, प्लस आसित को मूल शब्द बताया था, ठीक है। ये इसका मूल शब्द है। लेकिन ये दोस्तों सही आंसर नहीं था, इसीलिए लोगों से ये गलत हो गया था, क्योंकि उन्होंने आप ही निकाल दिया, प्रति भी निकाल दिया और आसित इसका मूल शब्द बताया था। देखिए देखिए इस आसित में एक प्रत्यय जुड़ा हुआ है अभी, ठीक है। प्रत्यय कहाँ जुड़ा हुआ होता है, लास्ट में जुड़ा हुआ होता है, तो उस प्रत्यय को और अलग करेंगे तब इसका मूल शब्द निकल के आएगा। देखिए आशा प्लस इत, तो इत जो था वो जो था प्रत्यय था, इसको हटाएंगे तब मूल शब्द निकल के आएगा आशा। क्लियर हो गया। तो इस तरह के क्वेश्चन भी आ जाते हैं, ठीक है। डरने की कोई ज़रूरत नहीं, अगर आपसे छांटने आते हैं, हम बता दे रहे हैं आपको किस तरह से आपको छांटने हैं, आप आसानी से कितना भी टफ क्वेश्चन आ जाए आप आसानी से निकाल पाएंगे। एक क्वेश्चन और समझ लेते हैं, एक शब्द है उसको थोड़ा सा और समझते हैं। उपन्यास, ये भी किसी परीक्षा में पूछा गया था, ठीक है। इसमें भी मूल शब्द, देखिए जब वो ऐसे शब्द देता है ना तो इसमें मूल शब्द पूछता है वो, ठीक है। बच्चे क्या करते हैं, उप को छांट दिया अलग प्लस न्यास, ठीक है, कर दिया। पता है कि सर उपसर्ग भी, उप भी तो एक उपसर्ग होता है, बिल्कुल होता है भाई, लेकिन आप ये देखिए कि न्यास में तो कोई उपसर्ग अभी और नहीं बचा, एक न्यास में भी और उपसर्ग बचा, उसको और निकालना पड़ेगा। क्या बचा हुआ है, नी प्लस आस। आस इसमें मूल शब्द है, ना कि न्यास मूल शब्द है। समझ गए ना किस तरह से आ रहा है ये। तो कहने का आशय ये कि आप बस आपको कुछ नहीं देखना है, सिर्फ आप इतना समझिएगा कि मूल शब्द हमको पकड़ना है। मूल शब्द कौन सा होता है, जिसका कोई अपना अर्थ निकलता हो, उसको ही हमें अलग करना है। अगर प्रत्यय को हटाने के बाद शब्द का कोई अर्थ बच रहा है तो समझ लीजिए कि आप बिल्कुल सही चल रहे हैं। और आप इस तरह से करते हैं कि उप प्लस न्यास, तो समझिए आप गलत ट्रैक पे हैं, ठीक है।
आशा करते हैं दोस्तों ये एक छोटा सा टॉपिक था, आपको सब कुछ इसमें क्लियर हो गया होगा। यदि अब भी आपका कोई डाउट रह गया है तो आप हमें कमेंट्स कर सकते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप में बता सकते हैं, ठीक है। अगला वीडियो हम कारक का लेकर के आएंगे और उसके बाद आपका समास कंप्लीट कर देंगे और उस तरह से फिर जैसे हम चल रहे थे वैसे ही चलते रहेंगे। ये छोटे छोटे टॉपिक हैं, आपको दिक्कत ना हो इसलिए हमने इसको बता दिया था। कोई भी दिक्कत हो आप हमें कमेंट्स कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।